इस वीडियो में हम बात करेंगे कोवेलेंट कंपाउंड की। कोवेलेंट बॉन्डिंग या कंपाउंड्स कैसे बनता है, क्योंकि इससे पहले हमने आयनिक बॉन्डिंग में बताया था कि एक मेटल एक नॉन मेटल लेते थे, यानी आयंस फॉर्मेशन से आयनिक कंपाउंड्स बनता था। इसमें अगर बात करें हम कोवेलेंट बॉन्डिंग की, तो sharing of pair of electrons, अगर इसको बोले the sharing, sharing of a pair of electrons, pair of electrons between two atoms, between two atoms make a covalent bond. तो सिंपल है, कम से कम दो इलेक्ट्रॉन का जो शेयर होना चाहिए। और जनरली ये कंपाउंड जो होता है वो नॉन मेटल नॉन मेटल से हम बनाते हैं। अब शेयरिंग जो होता है, बॉन्ड जब भी बनेगा दो इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, तो शेयरिंग में भी, शेयरिंग में भी ऑफ फर्स्ट टू इलेक्ट्रॉन्स, अगर आपने दो इलेक्ट्रॉन से बनाया है तो वो सिंगल बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, सिंगल बॉन्ड। जैसे मान लो हमारे पास एक एटम ए है और बी है, ए ए भी एटम हो सकता है, तो इसमें मान लो हमने इलेक्ट्रॉन को डॉट से रिप्रेजेंट किया और इन दोनों के बीच में जो एक लाइनिंग दे दी, ऑल्दो ये क्लाउड होता है लेकिन हम इसे कंसीडर करते हैं एक लाइनिंग। दूसरा, अगर फोर इलेक्ट्रॉन से करें तो इसको हम डबल बॉन्ड बोलते हैं, double bond between the atoms. तो अगर ए और बी के बीच में अगर हम क्रॉस से भी हम कर सकते हैं इलेक्ट्रॉन्स को डिनोट, और इनके बीच में जो बॉन्डिंग हुई तो ये डबल बॉन्ड हो गया। इसी तरह सिक्स इलेक्ट्रॉन्स से ट्रिपल बॉन्ड। तो तीन तरह की ये बॉन्डिंग होती है एटम्स के बीच में, जो पूरे केमिस्ट्री में कोवेलेंट के लिए यूज होता है। और सिक्स इलेक्ट्रॉन्स कर सकते हैं इसको, और ये और तीनों के बीच का जो बॉन्डिंग होगा इसको और अच्छे से अगर हम दिखाएँ तो इस तरह से दिखा सकते हैं, ए ट्रिपल बॉन्ड बी। अब अगर एक एग्जाम्पल ले तो जैसे सबसे सिंपल एग्जाम्पल है जैसे O2 मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन, तो O2 जो है इसके का जो फॉर्मेशन होगा, इसके लिए हम देखें तो इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो इसका एटॉमिक नंबर एट है तो इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन सिक्स होंगे तो O2 हुआ तो टू इंटू सिक्स यानी टोटल इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो ट्वेल्व हो गए। तो ये जो फॉर्मेशन होगा, बॉन्डिंग जो फॉर्मेशन होगा, उसमें इन दोनों ओ एटम के बीच में इन्वॉल्वमेंट ऑफ जो इलेक्ट्रॉन्स होगा, उस इलेक्ट्रॉन्स को या तो हम डॉट से बताएँ या क्रॉस से बताएँ, तो कंसीडर करते हैं सिक्स ऑलरेडी there, तो सिक्स में से दो ये, ये इस तरह से हम लिखें, जिसके जिसके बीच में जितना ऑक्टेट पूरा करने के लिए, क्योंकि ये थ्योरी लेविस ने दिया था, तो इन दोनों के बीच में एक रिलेशन बॉन्डिंग बन गया इन दोनों के बीच में, यानी डबल बॉन्ड इन दोनों के बीच में बन रहा है। और फिर हम इसको पूरे को कवर कर दें तो ये ऑक्टेट पूरा हो जाता है। फोर इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे और four already there. Same is the case for another oxygen atom also, यहाँ भी इसको, तो यानी इन दोनों के बीच में हमने चार इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग की और इनके बीच में ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड क्रिएट हो गया और ये O2 molecule बन गया। इसी तरह अगर हम दूसरा मॉलिक्यूल लें, जैसे NH3, इसमें टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन देखें तो N का जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो फाइव है और हाइड्रोजन के पास तो एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो तीन हाइड्रोजन है तो थ्री इलेक्ट्रॉन्स टोटल जो हो गए हमारे पास एट इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं। और जनरली जब आप इस तरह के मॉलिक्यूल्स को बनाते हो तो सेंट्रल यानी बीच में जिसको रखेंगे वो जनरली नाइट्रोजन बीच में होगा, और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को तभी रखते हैं जब हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को तो कभी नहीं रखते, बीच में सेंट्रल एटम नहीं बनाते। सेंट्रल एटम में यहाँ पर नाइट्रोजन रखेंगे। अगर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन होगा तो ऑक्सीजन को सेंट्रल एटम बनाएँगे और साइड में हम साइड एटम में इसको रखते हैं। तो अब साइड में जैसे H, तीन H है हमारे पास, तो इसको साइड में रखें। अब सबके पास एक एक इलेक्ट्रॉन था हाइड्रोजन के पास, और नाइट्रोजन के पास पाँच इलेक्ट्रॉन था, तो उसने एक एक इक्वल नंबर ऑफ शेयरिंग होती है, तो ये शेयरिंग हुआ। ये हाइड्रोजन ने अपना डुएट पूरा किया, ये हाइड्रोजन ने भी अपना डुएट पूरा किया और ये भी पूरा किया। अब इसके पास तीन तो इसके खत्म हो गए, इसके पास दो बच गए जो किसी के साथ बॉन्डिंग नहीं कर रहा। अब अगर हम पूरे को जोड़ दें एक तरह से, इस तरह से, तो ये पूरा ऑक्टेट पूरा हो जाता है। जो बच जाता है, जो किसी के साथ बॉन्डिंग नहीं कर रहा है, इसको हम बोलते हैं लोन पेयर। इसके बारे में हम सेपरेट वीडियो में बात करेंगे कि क्या इसका इफेक्ट होता है लोन पेयर, कैसे ये काम करता है।
इसी तरह अगर हम CO2 molecule की बात करें तो कार्बन के हमारे पास चार इलेक्ट्रॉन हो गए और ऑक्सीजन के ऑलरेडी टू मल्टीप्लाइड बाय सिक्स यानी टोटल हमारे पास ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन्स हो गए। और जब इसको भी सी को हम बीच में रखेंगे, ऑक्सीजन दोनों तरफ़ रखेंगे, कहीं भी रख सकते हैं for the sake of convenience. अब इसके बीच में ऑक्सीजन चार अगर देखें तो इस तरह से ये बना रहे हैं, अपना ऑक्टेट भी पूरा कर रहे हैं। और तो ये इस तरह से पूरा किया, चार कार्बन का था वो अपना पूरा किया। इसके अलावा छह जो थे, चार और दो छह, इस तरह इसमें भी। अब आप इसको पहले किसी एक एटम को देखें तो इधर की तरफ़ ये ऑक्टेट पूरा हो रहा है। इसी तरह अगर इस साइड वाले को देखें तो इस तरह से इधर वाले ऑक्सीजन का भी ऑक्टेट पूरा हो रहा है। अगर हम कार्बन को देखें तो कार्बन भी अपना ऑक्टेट पूरा कर रहा है। यानी अगर हम इसको बॉन्ड के हिसाब से डिस्प्ले करें तो ये हो गया डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन। तो इस तरह से आप किसी भी कोवेलेंट मॉलिक्यूल्स को बनाने के लिए आप उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को काउंट करें, उसके बाद ऑक्टेट पूरा करने की कोशिश करें और इस तरह से उसके बीच में बॉन्डिंग होगी। वो मैक्सिमम बॉन्डिंग जो होगी, सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, उससे ज्यादा बॉन्डिंग नहीं बनेगा। और साथ में कई बार हो सकता है कि किसी के पास लोन पेयर भी बच जाए तो अकेला रहेगा, वो किसी का बिना बॉन्डिंग किए हुए भी किसी एक का ऑक्टेट पूरा कर रहा है, जैसे नाइट्रोजन के लिए ये लोन पेयर भी ऑक्टेट के लिए है। और इस तरह से हाइड्रोजन के लिए केवल डुएट होता है, वो हीलियम का स्ट्रक्चर के हिसाब से बनता है, इसलिए उसमें डुएट देखते हैं और सब में ऑक्टेट।